jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन में सेना के पांच जवान शहीद। आतंकवाद से जंग के दौरान भारतीय सेना को बड़ा झटका लगा है। बता दें, सोमवार को पूंछ में आतंकवादियों के खिलाफ एक ऑपरेशन के दौरान एक जेसीओ समेत पांच सैनिक शहीद हो गए हैं। सूत्रों के मुताबिक सैनिकों की यह शहादत उस वक्त हुई जब एक टुकड़ी आतंकवादियों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन कर रही थी। बता दें, इसी दौरान आतंकवादियों ने घात लगाकर सैनिकों की टुकड़ी पर हमला कर दिया, जिसमें एक जेसीओ समेत पांच सैनिक शहीद हो गए। फिलहाल भारतीय सेना की ओर से अतिरिक्त फोर्स को मौके पर भेजा गया है और इलाके की घेराबंदी कर ली गई है। हमलावर आतंकवादियों से मुठभेड़ जारी है। सरकार की गाइडलाइन का पालन करके ही करे माता के दर्शन। राजधानी रांची समेत झारखंड के सभी जिलों में आज भक्त मां दुर्गा के दर्शन कर सकेंगे। हालांकि इस बार भी कोरोना संकट को देखते हुए सरकार के द्वारा गाइडलाइन जारी कर दिया गया है। इसमें पूजा पंडालों के आकार समेत कई गाइडलाइन जारी किया गया है। इसके अलावा 18 साल से कम उम्र वालों को पंडाल में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दिया गया है। बता दें, प्रशासन ने अधिकारियों को ये स्पष्ट कर दिया है कि सभी पूजा समितियों को हर हाल में सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करना होगा। जो भी प्रशासन के आदेश का उल्लंघन करेगा उस पर आपदा प्रबंधन अधिनियम की धारा इक्यावन से साठ के प्रावधानों के अनुसार और आईपीसी की धारा एक सौ अट्ठासी के तहत भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। झारखंड कांग्रेस का मौन व्रत। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा को बर्खास्त करने और यूपी के लखीमपुर खीरी हिंसा के दोषियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर झारखंड कांग्रेस की ओर से सोमवार को राजभवन के समक्ष मौन व्रत रखा। बता दें, इस मौन व्रत का आयोजन झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के नेतृत्व में किया गया। इस मौके पर झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख समेत अन्य नेता मौजूद थे। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा का पहला चरण दिसंबर में। जैक बोर्ड की मैट्रिक इंटर 2022 के पहले चरण की परीक्षा दिसंबर में ली जा सकती है। बता दें, परीक्षा फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया अक्टूबर अंत या नवंबर के प्रथम सप्ताह में शुरू होगी। दुर्गा पूजा के बाद झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा इसकी तैयारी शुरू की जाएगी। पहले परीक्षा नवंबर में लेने की तैयारी थी। दूसरे चरण की परीक्षा अगले वर्ष मार्च अप्रैल में ली जाएगी। बता दें, दो चरण की परीक्षा में चालीस चालीस अंक की परीक्षा ली जाएगी। पहले चरण की परीक्षा ओएमआर सीट पर होगी, वहीं आंतरिक मूल्यांकन व प्रायोगिक परीक्षा एक ही चरण में ली जाएगी।
झारखंड में AK-56 के साथ 8 नक्सली गिरफ्तार। टंडवा के उप प्रमुख व कोयला कारोबारी बबलू सागर मुंडा पर जानलेवा हमला व उनके भाई प्रेम सागर मुंडा की हत्या में शामिल टीएसपीसी के 8 उग्रवादियों को रांची पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, जितिया के दिन बोड़िया में उग्रवादियों ने बबलू सागर पर फायरिंग की थी, जिसमें वह बाल बाल बच गए थे। वहीं उनका निजी बॉडीगार्ड घायल हो गया था। इसी मामले में 4 शूटर समेत कुल 8 उग्रवादी गिरफ्तार किए गए हैं। J tet परीक्षा नियमावली में होगा बदलाव। राज्य में कॉमर्स संकाय से स्नातक करने वाले विद्यार्थी भी अब मध्य विद्यालय में शिक्षक बन सकेंगे। बता दें, राज्य में फिलहाल मध्य विद्यालयों में कला, विज्ञान एवं मानविकी संकाय के विद्यार्थियों की ही नियुक्ति होती थी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इसके लिए झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली में बदलाव करेगा। बता दें, नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव तैयार किया गया है। संशोधन का प्रस्ताव शिक्षा मंत्री को भेजा गया है। शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत मध्य विद्यालय में 3 स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। बता दें, विद्यालयों में विज्ञान, भाषा एवं सामाजिक अध्ययन विषय के शिक्षकों की नियुक्ति होती है, जिसमें शिक्षक की नियुक्ति की प्रक्रिया में शामिल होने के लिए अभ्यर्थी का शिक्षक पात्रता परीक्षा पास होना अनिवार्य है। स्वास्थ्य मंत्री की बैठक में 22 बिंदुओं पर होगी चर्चा। रिम्स शासी परिषद की 52वीं बैठक सोमवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की अध्यक्षता में होगी। बता दें, दोपहर 12 बजे से रिम्स प्रशासनिक भवन में आयोजित बैठक में 22 बिंदुओं पर फैसला लिया जाएगा। बैठक में डॉक्टरों की निजी प्रैक्टिस की निगरानी पर भी फैसला लिया जाएगा। बता दें, 17वें एजेंडा में रिम्स ने प्रस्ताव तैयार किया है कि पटना आईजीएमएस की तर्ज पर डॉक्टरों की निगरानी के लिए डिटेक्टिव एजेंसी को नियुक्त किया जाए, ताकि एजेंसी से निजी प्रैक्टिस के लिए जासूसी करने को लेकर डॉक्टरों में रोष है। नवरात्र में टीकाकरण की रफ्तार सुस्त। नवरात्र में कोरोना टीकाकरण की रफ्तार में कमी आ गई है। बता दें, नवरात्र से पहले राज्य में रोजाना 1,25,000 से 1.5 लाख तक टीकाकरण होता था, लेकिन पिछले 4 दिनों में टीकाकरण में 50% की कमी आई है। बता दें, नवरात्र में रोजाना लगभग 75 से 77 हजार ही टीकाकरण हो रहा है। 9 अक्टूबर को स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार राज्य में 77,920 टीकाकरण हुआ है। इसमें से 41,214 को पहला डोज व 36,206 को दूसरा टीका का डोज दिया गया है। मुख्यमंत्री पशुधन स्कीम की राशि की होगी वसूली। मुख्यमंत्री पशुधन स्कीम के तहत कुछ लाभुकों के खाते में पैसे भेज दिए गए हैं, लेकिन वे इस पैसों से पशु पक्षी खरीदने में रुचि नहीं दिखा रहे हैं। बता दें, इससे स्कीम पर असर पड़ रहा है। ऐसे लोगों को चिन्हित कर राशि वसूलने की प्रक्रिया शुरू करने का आदेश पशुपालन सह गव्य निदेशक ने दिया है। इसमें शामिल दोषी अधिकारियों को भी चिन्हित करने का आदेश दिया है। बता दें, बैंक कर्मियों के विरुद्ध भी कार्रवाई की अनुशंसा की जाएगी। पशुपालन निदेशक शशि प्रकाश झा ने सभी जिला पशुपालन पदाधिकारियों को इससे संबंधित पत्र जारी किया है।
बता दें, पिछले दिनों हुई समीक्षा के दौरान आए मामलों का भी जिक्र किया गया है। झारखंड में उनसठ लाख में से नौ लाख घरों तक ही पहुंचा जल जीवन मिशन। केंद्र सरकार के जल जीवन मिशन के तहत वर्ष 2024 तक झारखंड के उनसठ पॉइंट दो तीन लाख घरों में नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें, पेयजल स्वच्छता विभाग के अनुसार मौजूदा वित्तीय वर्ष में अब तक सिर्फ आठ पॉइंट आठ आठ लाख घरों तक ही नल से जल पहुंच पाया है। झारखंड इस योजना में राष्ट्रीय औसत से लगभग अट्ठाईस प्रतिशत पीछे चल रहा है। बता दें, प्रगति का राष्ट्रीय औसत तैंतालीस पॉइंट दो तीन प्रतिशत है, वहीं राज्य की प्रगति का औसत पंद्रह पॉइंट एक दो प्रतिशत है। राज्य सरकार की ओर से एक जुलाई से इस अभियान को गति प्रदान की गई है। बता दें, प्रतिदिन औसतन पंद्रह सौ घरों में नल से जल पहुंचाया जा रहा है। इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज का झारखंड उच्च न्यायालय में तबादला। झारखंड हाई कोर्ट को एक और जज मिला है। बता दें, इलाहाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सुभाष चंद्र का तबादला झारखंड हाई कोर्ट कर दिया गया है। उनके तबादले की अधिसूचना राष्ट्रपति ने जारी कर दी है। बता दें, राष्ट्रपति की ओर से जारी अधिसूचना में जस्टिस सुभाष चंद्र को झारखंड हाई कोर्ट में योगदान देने के लिए कहा गया है। जस्टिस सुभाष के योगदान देने के बाद झारखंड हाई कोर्ट में जजों की संख्या बीस हो जाएगी, जबकि यहाँ स्वीकृत पद पच्चीस हैं। बता दें, जज सुभाष चंद्र का जन्म एक जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को हुआ है। इन्होंने अपनी पहली ज्वाइनिंग सोलह सितंबर दो हज़ार बीस को इलाहाबाद में की थी। रांची में ट्रैफिक समस्या को लेकर पुलिस को करे फोन। दुर्गा पूजा नवरात्र पर रांची के प्रभारी ट्रैफिक एसपी रेशमा रमेशन ने शहरवासियों के लिए बड़ी सौगात दी है। ट्रैफिक समस्या के समाधान के लिए दो हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए हैं। बता दें, रांची के लोग ट्रैफिक से जुड़ी किसी भी प्रकार की समस्या के लिए इस हेल्पलाइन नंबर पर फोन कर सकते हैं। नंबर नवासी सतासी उनासी जीरो सात सौ बहत्तर एवं नवासी सतासी उनासी जीरो सात सौ बयासी पर कॉल कर सकते हैं। बता दें, हेल्पलाइन नंबर पर सुबह आठ बजे से रात आठ बजे तक चालू रहेगा। ट्रैफिक एसपी ने कहा है कि भीड़ भाड़ में राहगीरों को किसी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े, इसके लिए यह कदम उठाए गए हैं। मंत्रियों के बीच बीस सूत्री जिलों का प्रभार बटा। झारखंड के मंत्रियों के बीच बीस सूत्री जिलों का प्रभार बांट दिया गया है। दरअसल यह बाईस फरवरी को ही अधिसूचित किया गया था। उसी अधिसूचना में आंशिक संशोधन किया गया है। बता दें, बीस सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष के लिए मुख्यमंत्री की सहमति के बाद राज्यपाल ने भी मंजूरी प्रदान कर दी है। सभी जिलों के अध्यक्ष इस प्रकार हैं। बता दें, आलमगीर आलम को साहिबगंज, गोड्डा और बोकारो का अध्यक्ष बनाया गया है। रामेश्वर उरांव, खूंटी, सिमडेगा और गुमला जिले के कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। इसी तरह चंपई सोरेन को दुमका, देवघर, जामताड़ा, जोबा मांझी को पलामू, पाकुड़, लातेहार, सत्यानंद भोक्ता को रामगढ़, लोहरदगा, हजारीबाग, बन्ना गुप्ता को धनबाद, सरायकेला, खरसावां, बादल पत्रलेख को गढ़वा पश्चिमी सिंहभूम यानी चाईबासा, मिथिलेश ठाकुर को चतरा पूर्वी सिंहभूम यानी जमशेदपुर, हाफिजुल हसन को कोडरमा गिरिडीह, जगन्नाथ महतो को रांची जिम्मा दिया गया है। इस प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सहमति प्रदान कर दी है। रांची में होने वाले भारत न्यूजीलैंड मैच में नहीं होगा कोई बदलाव। भारत न्यूजीलैंड के बीच 19 नवंबर को रांची के जेएससीए स्टेडियम में होने वाले टी ट्वेंटी मुकाबले में कोई फेरबदल नहीं होगा। होटल की जो समस्या आ रही थी उसे सुलझा लिया जाएगा। बता दें, होटल रेडिसन ब्लू प्रबंधन ने जेएससीए को आश्वस्त किया है कि खिलाड़ियों के लिए होटल उपलब्ध करा दिया जाएगा। मैच की तैयारी का जायजा लेने बीसीसीआई की एक टीम 14 अक्टूबर को रांची पहुंचेगी। बता दें, टीम के सदस्य होटल के साथ सुरक्षा व्यवस्था का भी जायजा लेंगे। हजारीबाग के जीटी रोड दनुआ घाटी में सोमवार अहले सुबह एक बड़ी सड़क दुर्घटना हुई। इसमें देवघर के दो लोगों की मौत हो गई है। वहीं लगभग दर्जन भर लोग घायल हो गए हैं। बता दें, घायलों का इलाज सामुदायिक अस्पताल चौपारण में किया जा रहा है। मृतकों की पहचान शैलेश तिवारी 25 वर्ष व टुनटुन तिवारी 35 वर्ष के रूप में हुई है। बता दें, मृतक रिश्ते में चाचा भतीजा थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप प्रतिदिन शाम पाँच बजे इस वीडियो को देखना ना भूलें। Thank you.